एबी जनकारी एजुकेस्टन यूटूब चाइनल में पुनह आपका एक बार फी स्वागत है और आज इस वीडियो का टॉपिक है वह सेंटर टीटी या अस्टेट टीटी के त्यारी से सम्मंधित हैं जैसा कि आपको जनकारी है कि अगर आप सेंटर टीटी के त्यारी करना च चाहते हैं तो आपको NCRT की बुक आपको पहने पढ़ेगी इसी को देखते हुए हमने NCRT के बुक कक्षा 6 का जिसका नाम है हमारा अतीत भागवन समाजिक विज्ञान का किताब है यह उसी को लेकर हमने यह नुश्ट त्यार किया हुआ है यह किताब देखिए आपके सामन टीटी की त्यारी कर सकते हैं अगर आपका भी से सोशल साइंस है तव और यह एक बात और बताना चाहते हैं कि इस टाइप का अबजेक्टिव अन्य दूसरे प्रिच्छाओं में भी काफी उपयोगी सीध होते हैं तो हमको मीद है कि अगर आप ध्यान प्रवक सुनते हैं त इसन, NCRT बुक से तयार किया हुए है कथासिस का जिसका नाम है हमारा अतिते, कई भागों में इस फिन किताब को बाटा गया है और पहला पाथ का नाम है किया, कब कहा है और कैसे, कईसी चैप्टर से हम ने इस प्रव औप्जेक्टिव कोशन के त्यार किया हुआ है जो CTET क कि त्यारी में आपको राम बान सीध होगा तो चलते हैं सीधे कोशन के तरफ पहला कोशन है कि गेहुं और जव कब से उपजाना परम किया गया है तिसका सही जबाब है लगभग 8000 बर्स पुरुव से दूसरा कोशन है कि जहां सबसे पहले चावर उपजाया गया ध्यान प्र हिसका सही जबाब है बिंधे पहाड़ी के उत्तर में मतलके बिंधेया चल पहाड़ी के उत्तर में सबसे पहले जहें चावर उप जाने का पर्माण मिलता है अगला कोशन है गांगा वह उसकी सहाएक नदियों के किनाए कोशन एक परोड़ शुन reflective G. जे गांगा वह उसके स अगला कोशन आए गारों की पहाड़ियां किस दिशा में हैं उत्र पुर्व दिशा में अगला कोशन इस परकार है कि बीन्ती पहाड़ống ह Sak usu की ब Take Love भारत के किस दिशा में बिंद पहाडियां है इसका सही जबाब है भारत के मध में बिंद पहाडियां हैं सभी कोशन को ध्यान प्रवक सुनेंगे अगला कोशन है गंगा नदी के दक्षिन छेत्र किस नाम से विख्याद था कोशन सुनें जेक बाद फिर कि गंगा नदी के दक कर देने में कुछ समय चाह रहा हैं तो आप हमारे YouTube वीडियो के बाद आप कमेंट कर सकते हैं कि इस वीडियो में किस प्रकार का संसल्धन किया सकता है और आपके सक्ताओं को देख कर आपको कमेंट को देखते हुए हम इसमें सुधार कर सकते हैं अगले चैप्टर में अगला क प्रस्ण और उत्र नहीं बताएंगे सिधे इसको उत्र और प्रस्ण समील करके एक ही साथ में पढ़ देंगे जिसको हम लग ओन लाइन अप्रोच कहा जाता है तो अगला हमारा उधिन कि प्रस्ण सकते हैं कि इंडिया सब्द किस्ते निकला हुआ है या इंडिया सब्सक्राइब पताएंगे था समय बहुत ज्यदा लगी के लिए प्रस बचाने के लिए हम इस प्रकार का शिस्टम अपना रहे हैं और उतर ना करके हम सड़ी हम सीधी हमें को इस प्रकार है कि उत्तर पश्चिम से आने वाले इरानियों और इनानियों ने सिंधु को हिंदोस अथवा इंदोस कहा है अगला इस प्रकार है आप ध्यान प्रोक सुनेंगे जो पुष्ट के हाथ से लिखी जाती है उसे पांडू लीपी कहा जाता है अगला है पांडू लीपी को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है तो पांडू लीपी को अंग्रेजी में मैनुस्क्रिप्ट कहा जाता है अगला है पांडुल निपियां जो है के बारे कुछ बता दना चाहते हैं हम आपको कि पांडुल निपियां पराया है ताड़ पत्रों अठवा ही म्याले छेतर में उगने वाले भूझ नामक पेल की छाल से त्यार किया एक बार पुना सुन लिजिए कि पांडू लिपिया प्राय ताण पत्रों अथवा ही म्याले छेत्र में उगने वाले भूज नामक पेंड की छाल से त्याल भूज पत्र पर लिखी जाती है अगला कोशन है लिपिया अक्छरों अथवा संकेतों से बनी होती है जान दिज ध्यान दिजेगा कि समराट असुक का अफगानिस्तान का अभिलेख इवनानी तथा और अमेईक नामक दू लिपियों में है अगला कोशन है कि कई बस्तू अतीत में बनी और पर्योग में लाय जाती थी ध्यान दिजेगा कि अतीति में बनी और परियोग में लाई जाते थी, हैसी बस्तुओं को अध्यान करने वाला व्यक्ति पूरा ताथ ⑯ वीद चालता है पतल फैसंज को समय के बस्तू को अध्यान करते हैं उनका कारेकाल निधान करते हैं उससे अनुमान लगाते हैं उस जो ये काम करता है उसे हम क्या करता है पूरतत्व वीद करते हैं तिसी के साथ कुछ कोर्षन पूरा हुआ अगला कोर्षन इस प्रकार है कि इसा मस्तिह के जनम के पूर्व की सभी तिथिया इसभी पूर्व के रूप में जानी जाती है जो भी घटना इसा के जनम से पूर्व को हुआ है उसे इस्वी पूर्व और इस्टा के जन्व के बाद जो घटनाएं घटी है उसमे इस्वी के नाम से जना जाता है अगला कुशन इस प्रकार है कि इस्वी पूर्व को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है इस्वी पूर्व को अंग्रेजी में सौट में बीसी कहते ह हैं जिसकाப फुल्फरम लिफोर क्राइष्ट है कुनध सुनीड इस भी पूर्ब को सूत में या अंगरेजी में बी सी कहते हैं और भी सी का फुल्फरम होता है उफ़्ज finely वहीं जो है इसमी सन को ए दी बौलते हैं और इस इसका बोलते हैं का है अगला कोश्चन मिस्र के उत्री तट पर रोसे नाम का एक कर्षबा है यह दिया हुआ है इसकी इता में इसलिए हम इस कोश्चन को समयलित कर लिया है कि मिस्र के उत्री तट पर रोसे नाम का एक कर्षबा है तो पूछ सकता है कि रोसे नाम कर्षबा कहा है तो मिस्र के उत्री के पहाड़ियां है कि सुलिमान और किर्थर के पहाड़िया कहा है तो भारत के उत्तर में है इसी के साथ यह वेडियों हाँ पर समाप्त हो रहा है और इसमें किस प्रकार के सुधार करना है आप कमेंट करके